Dear students, platform of learning YouTube channel पर हम इस वीडियो में 6th क्लास की इंग्लिश सब्जेक्ट की वर्कशीट नंबर 17 को Solution के साथ एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं worksheet number 17। Dear children, last week we read stanza 1 of the poem A House A Home. Now let us read stanza 2 of poem. बच्चों, यदि आपको याद हो तो इससे पहली वर्कशीट में मैंने आपको A House A Home poem का फर्स्ट स्टैंजा रीड कराया था। तो उसके फर्स्ट स्टैंजा में हमने हाउस की डिस्क्रिप्शन पढ़ी थी कि हाउस क्या होता है, हाउस किस चीज़ से मिलकर बनता है। जैसे मैंने आपको बताया था कि एक हाउस कि एक हाउस ब्रिक से, सीमेंट से मिलकर बना हुआ होता है, जिसमें कुछ आ, मतलब विंडो ग्लासेस लगे हुए होते हैं, जिसमें आगे एक यार्ड होता है, ऊपर रूफ होती है, रूफ के अलावा उसमें मतलब आ, उसके वॉल्स के ऊपर स्टको बनी हुई होती है, चिमनी होती है। तो इस तरह से हाउस जो होता है वो पक्की ईंटों से बना हुआ मकान कहलाता है। तो यहाँ पर हम होम के बारे में देखिए, आपकी पोएम का नाम क्या है, A House A Home. तो फर्स्ट स्टैंजा में हमने ए हाउस को पढ़ा था, अब हम ए होम को पढ़ने जा रहे हैं कि होम क्या है। तो देखिए स्टैंजा रीड करते हैं। सबसे पहले draw a picture of your house and colour it. यहाँ पर आपको अपने घर की सुंदर सी पिक्चर बनानी है और उसमें अच्छे से अच्छे कलर करने हैं। तो देखिए यहाँ पर जैसे मैंने एक पिक्चर बनाई हुई है, तो आप अपने आप पेन पेंसिल यूज़ कर कर सुंदर सी पिक्चर बनाइए और उसमें कलर कीजिए। चलिए पैराग्राफ देखते हैं कि पैराग्राफ क्या है। What is a home? It's loving and family and doing for others. It's brothers and sisters and fathers and mothers. It's unselfish acts and kindly sharing. देखिए एक होम क्या है? होम का मतलब होता है घर। यदि मैं आपको असली से बताऊं, मतलब सच्चाई बताऊं, तो होम का मतलब होता है घर और हाउस का मतलब होता है मकान। हमें देखने में लगता है कि हाउस होम ये सब एक ही चीज़ है, लेकिन नहीं बच्चों, अगर हाउस की बात होती है तो हाउस का मतलब होता है मकान, मतलब ईंट से, पत्थर से, सन विंडो ग्लासेस से, रूफ से, स्टको से, चिमनी से बना हुआ मकान हाउस कहलाता है। लेकिन जब उस हाउस में हमारे घर के फैमिली मेम्बर्स, जैसे हमारे ब्रदर सिस्टर, भाई बहन, हमारे माता पिता, हमारे अंकल आंटी, हमारे कज़न ब्रदर सिस्टर हमारे साथ मिलकर रहते हैं, एक दूसरे की मतलब इमोशंस को शेयर करते हैं, तब वह घर मकान से घर बन जाता है। तो देखिए यहाँ पर हम होम के बारे में, घर के बारे में पढ़ने जा रहे हैं।
कि what is a home, home क्या है। It's loving and family and doing for others. Home क्या है, घर क्या है, जिसमें प्यार करने वाली फैमिली रहती है और एक दूसरे के लिए सब उसमें काम करते हैं। काम करने के पीछे कोई फीलिंग नहीं होती कि मैं आपका काम क्यों करूँ या किस भावना से करूँ, ऐसा नहीं होता। हम सिर्फ प्यार को देखते हैं, उसमें प्यार से रहने वाली फैमिली मेम्बर्स होते हैं जो एक दूसरे के लिए काम करते हैं। इट्स ब्रदर्स एंड सिस्टर, उसमें भाई बहन रहते हैं, एंड फादर्स एंड मदर्स, और मम्मी पापा रहते हैं। इट्स अनसेल्फिश एक्ट्स, अनसेल्फिश का मतलब होता है बिना किसी सेल्फ के, बिना किसी स्वार्थ के। मतलब अगर हम किसी का कोई काम कर रहे हैं तो उसके पीछे हमारा कोई स्वार्थ नहीं है। जैसे आप खुद ही देख लो, घर में आपकी मम्मा है, आपके लिए कितने काम करती है, आपके लिए खाना बनाती है, आपके घर की सफाई करती है, आपकी सफाई करती है, आपके मतलब कपड़े धोती है, आपको होमवर्क में हेल्प करती है, मम्मा कितने काम करती है हमारे। तो उसके पीछे क्या मम्मा का कोई स्वार्थ है? नहीं, कोई स्वार्थ नहीं है। वो सिर्फ प्यार की वजह से, आपसे अपनेपन की वजह से आपका वो सब काम कर रही है। तो इट्स अनसेल्फिश एक्ट्स, उसके पीछे अनसेल्फिश एक्ट्स होता है। अनसेल्फिश का मतलब कोई हमारा स्वार्थ नहीं है काम करने के पीछे, हम बिना किसी स्वार्थ के काम कर रहे हैं। And kindly sharing and showing your loved ones you are always caring. And kindly sharing, और उनके साथ हम अपने, अ, मतलब व्यूज़ को शेयर करते हैं, अपने इमोशंस को शेयर करते हैं, अपनी बातों को शेयर करते हैं। And showing your loved ones, और उनसे हम अपना प्यार शो करते हैं। अब जैसे आप अपने भाई बहन से प्यार करते हैं तो उनके लिए कुछ भी काम करते हैं तो उससे आपका प्यार ही तो शो होता है। यू आर ऑलवेज केयरिंग, और आप उनकी हमेशा केयर करते हैं। तो स्टूडेंट्स, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि एक हाउस क्या होता है और एक होम क्या होता है। देखिए नीचे आपको एक पैराग्राफ दिया भी गया है जिसमें आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। जैसे the words house and home do not mean the same. House और होम का मतलब सेम नहीं है, एक जैसा नहीं है। Bricks, cement, wood and glass make a house. ईंटों से, सीमेंट से, लकड़ी से और शीशे से जो बनता है वह हाउस कहलाता है, मकान कहलाता है। इट हैज़, उसके अंदर डोर्स होते हैं, दरवाजे होते हैं, विंडोज़ मतलब खिड़कियाँ होती हैं और चिमनी लगी होती है। Whereas a home is made of a made up of a beautiful family. जबकि घर, होम का मतलब होता है घर, घर एक बहुत सुंदर प्यारी सी फैमिली से मिलकर बनता है। A family consist of, family में कौन कौन होता है? हमारे फादर होते हैं, मदर होते हैं, ब्रदर्स होते हैं और सिस्टर्स होते हैं। All family of, all members of the family are deeply attached to each other, और पूरी फैमिली के मेंबर्स एक दूसरे से बहुत अच्छे से अटैच होते हैं।
They have love and care for each other, उन्हें एक दूसरे से प्यार होता है और एक दूसरे की परवाह करते हैं। केयर का मतलब एक दूसरे की वो परवाह करते हैं। They share their feeling with each other, वह एक दूसरे के साथ अपनी फीलिंग्स को शेयर करते हैं। तो स्टूडेंट्स आपको पता चल गया हाउस और होम में क्या डिफरेंस है। चलिए अब नीचे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, हम एक बार उन क्वेश्चंस को पढ़ें। Based on your reading of the poem, complete the following sentence by choosing the correct answer. A है a home is made by. Home, home मतलब अभी मैंने आपको बताया था घर। घर किस चीज़ से मिलकर बनता है? सीमेंट से नहीं, चिमनी से नहीं, लव एंड केयर प्यार और परवाह से मिलकर बनता है, ब्रिक मतलब सीमेंट से, तो नहीं, इसका आंसर आएगा C, love and care. A house has a, एक घर में, मकान में क्या होता है? ब्रदर, ब्रदर तो होम में होता है, सिस्टर भी होम में है, फादर भी होम में है, रूफ छत होती है। अगर वो खाली हाउस है, होम नहीं है, तो उसमें क्या होगा? रूफ होगी। तो आप ऑप्शन नंबर डी रूफ को टिक कीजिए। ए होम हैज़, अब देखिए यहाँ पर होम है, घर में क्या होता है? Choose all the correct option. अगर सारी ऑप्शंस हैं, मतलब जोन जोन सी ऑप्शंस हैं, आप उन सबको चूज कीजिए। तो होम में फादर होते हैं, मदर होती है, सीमेंट, सीमेंट नहीं होती, मतलब ठीक है हमारा घर सीमेंट से बनता है, लेकिन घर के अंदर कौन रहता है, यहाँ पर उस चीज़ की बात की गई है, तो father, mother, brothers and sisters. आप ए, बी और डी ऑप्शन को टिक कीजिए। नेक्स्ट है question number third, the best thing about my home is. अपने घर के बारे में सबसे अच्छी बात, बेस्ट थिंग क्या है? My family members love and care each other, कि मेरे घर का हर एक फैमिली मेम्बर एक दूसरे से प्यार करता है, एक दूसरे की केयर करता है। तो सबसे अच्छी बात हमारे घर में क्या है कि my family members love and care each other. तो स्टूडेंट्स ये था हमारी वर्कशीट का पूरा सॉल्यूशन। उम्मीद है आपको यह वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी यदि आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। मैं आपके कमेंट्स का जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, have a nice day.